Kia Motors ने इंडिया में अपना Celtos और Sonnet के साथ साथ अपना Most Popular MPV Kia Currents का भी एक Gravity Edition को लॉंच किया है जो कि इस गाड़ी का Premium Optional Variant के उपर बेस्ट है आज की इस वीडियो में हम लोग 2024 Kia Currents Gravity Edition के बारे में पुरा डीटेल में जानेंगे सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि Special Gravity Edition में आपको नया Extra क्या क्या चीज़े देखने को मिलेगा और देन हम लोग जानेंगे कि Special Gravity Edition में कौन-कौन सा Features है जो कि आपको Kia Currents Premium Optional Variant में देखने को मिल जाता है सबसे पहले जिन फीचर्स को नया लिया गया है उनकी और अगर देखा जाए तो वो है Single Pen Sunroof, एक Company Fitted Desk Amp, Artificial Black Leather Seats और Leathered Finish में आपको Door Trims और Center Armrest बगरा देखने को मिल जाएगा इसका अलबा इस गड़ का Interior में जो Cabin Lamps बगरा है वो Halogen में दिया जाता था लेकिन इस Special Edition के साथ में वो आपको LED में देखने को मिल जाएगा और Extradure में आपको Gravity Edition का Badges बगरा देखने को मिलेगा बाकि इस Special Edition में Premium Optional Variant से जो Features लिया गया है या फिर Accessories लिया गया है उनकी उरागार देखा जाए तो Extradure में आपको Simple Halogen Head Lamps का Setup दिया गया है Halogen Tail Lamps के साथ में Front में आपको कोई भी Halogen Fog Lamps नहीं दिया गया है इसका लाबा Side में आपको Alois देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पर Special Edition में आपको 15 Inches का Steel Rims दिया गया है यहाँ पर Wheel Caps के साथ में Interior में जो Features लिया गया है वो है Dual Tone Interior जोकी एक Accessory Type का है इसका लाबा Power Steering, Manual AC, Rear Arm Rest, Second Row AC Wands 8 Inches का Tusscreen Infodernment System with Wander.Apple CarPlay और Charge Speakers का Music System अच्छा बात तो यह है कि Tusscreen दिया गया है और उसके साथ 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 एक Single Pen Sunroof भी ओफर किया जा रहा है तो इसलिए जो Special Gravity Edition है यह थोड़ा सा सेल हो सकता है बागी Safety Features के नाम पर इस Special Edition में आपको 6 Airbags, टायर पेसर मनिटरिंग सिस्टेम, Electronic Stability Control, इसके लबाँ Heel Ashes जैसे Safety Features देखने को मिल जाएगा Power Train और Transmission की और अगर दिखा जाए तो Kia Current का इस Special Gravity Edition के साथ में आपको तीन इंजिन और साफर किया गया है जिसमें से एक है 1.5 बिटर का पेट्रोल इंजिन, जिसके साथ में आपको 115 HP का Max Power देखने को मिलता है एक Manual Gearbox के साथ में दूसरा जो इंजिन है वो है 1.5 बिटर का Turbo Patrol इंजिन, जिसके साथ में आपको 160 HP का Max Power देखने को मिलता है एक IMT Gearbox के साथ में और जो तीसरा एंजिन है वो है 1.5 लिटर का डीजेल एंजिन जिसके साथ में आपको लगभग 116 HP का Max Power देखने को मिलता है Manual Gearbox के साथ में इस गाड़ी का Variant 120 प्राइस की और अगर देखा जाए पर फिलाल देख रहे हैं अगर आप लोग किया Sonnet and Seltos का Gravity Edition के वारे में भी जानना चाहते हैं तो मेरा previous वीडियो देख सकते हैं जिनका लिंक आप को आई बाटन पर या फिर डिस्क्रिप्सन पर देखने को मिल जाएगा उन पर भी मैंने डीटेल में बात कर रखा है अज की इस वीडियो में तो बस इतना ही जल्दी ही मिलता हैं किसी नेक्ट वीडियो में वीडियो चला गए तो ज़रुसे वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंस करके बाताना आपको ये वीडियो का ऐसा लगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलना अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी क्या भी हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करके उस बिल आकोन को दबा देना पिएक आपको हमारे इस चैनल पर ही मिलता रहेगा जय हिंद जय भारत